नमस्कार दोस्तों, Mr. Coding Channel में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। प्लैलिस्ट है, उसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दे दी है। तो वहाँ से आप उसको ओपन करके सभी वीडियो स्टेप बाई स्टेप देख लीजिए। ताकि आप MS Office Word बहुत ही आसानी से सीख जाओगे। और दोस्तों यहाँ पर टेबल की जितनी शॉटकट की हम सीखने वाले वो सभी शॉटकट की आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसकी भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिये। तो वहाँ से आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों अब हम टेबल की अलग-अलग कई साई शॉटकट की हैं। वह हम यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैंने MS Office Board ओपन कर लिया है। और दोस्तों यहाँ पर पहली ट्रीक है हमें टेबल क्रिएट करना है। तो किस तरह से कर सकते हैं, हम प्लस और माइनस निशानी ये जो दो सिंबोल है, ब्लस और माइनस के उस सिंबोल का यूज़ करके हम टेबल क्रियेट कर सकते हैं। दोस्तों किस तरह से करना है दोस्तों प्लस का सिंबोल है वो कॉलम दर्शाता है और जो माइनस का सिंबोल है वो कॉलम की वीथ दर्शाता है तो यहां पर हम कॉलम सुरू करेंगे माइनस की निशानी मतलब कॉलम की वीथ फिर से कॉलम सुरू करेंगे माइनस निशानी कॉलम क कॉलम की वीथ और फिर कॉलम इतना करके आपको एंटर की प्रेस करनी है जितनी कॉलम आपने यहां पर रखे होगी उतनी कॉलम का टेबल क्रियेट हो जाएगा तो यहां पर दोस्तों नया टेबल क्रियेट हो गया फिर से दोस्तों यहां पर देख लीजिए किस तरह से करना है प्लस की निशानी प्रेस करनी है फिर माइनस की निशानी मतलब आपको कितनी width रखनी है column की फिर से plus की निशानी column की width plus की निशानी minus की निशानी column की width और फिर enter की तो यह दोस्तो टेबल create हो गया तो यहाँ पे दोस्तो आपको single row वाला table create करना है तो इस तरह से create कर सकते हैं अगर दोस्तो आपको एक से ज्यादा row और column वाला table create करना है तो किस तरह से करना है दोस्तो यहाँ पे shortcut की है alter A, I और T दोस्तों यहाँ पे इस तरह की जोग, shortcut की वहाँ पे थोड़ा आप द्यान दीजेगा यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले आपको key press करना है, alter A फिर इसको छोड़ देनी है, फिर press करनी है, I फिर इसको छोड़ देनी है, फिर press करनी है, T यहाँ पे जितनी भी shortcut की इस तरह से लिखी हुई है वहाँ पे आपको दोस्तों क्या करना है पहले alter और A साथ में प्रेस करनी है फिर इसको छोड़ देनी है फिर I को प्रेस करना है फिर इसको छोड़ देना है फिर T को प्रेस करना है इस तरह से दोस्तों ये shortcut की आपको use करनी है तो दोस्तों हम हमारा cursor यहाँ पे रख लेते हैं दोस्तों keyboard में से key press करूँगा Alt A, फिर I press करूँगा, छोड़ दूँगा, फिर T press करूँगा जैसे ही हम ये shortcut key press कर लेते हैं यहाँ पे आपको पुछेगा कितनी column और कितनी row चाहिए, 5 column, 2 row ओके पर क्लिक करेंगे 5 column और 2 row वाला table create हो जाएगा किस तरह से करना है दोस्तों आपको Alt A, फिर छोड़ देनी है, फिर I, फिर T तो यहाँ पे पूछेगा कितनी column और कितनी row यहाँ पे column और row दे दीजिए, ओके पर क्लिक कीजिए, table create हो जाएगा next है दोस्तों आपको एक cell में से दूसरे cell में जाना है, मानलो हमारा cursor यहाँ पे एक number पे है यहाँ से आपको right side का जो cell है, वहाँ पे जाना है, तो आपको क्या करना है, keyboard में से key press करनी है, table फिर से आप press करेंगे, next cell में जाएगे, फिर से आप press करोगे, next cell में जले जाएगे, फिर से आप press करोगे, तो next cell में जले जाओगे फिर दोस्तों, next option है, आपको previous cell में जाना है, मान लो हमारा cursor यहां पे 45 पे और हमाई 48 पे जाना है, तो shortcut की है, shift tap, आप shift और टेब दोनों साथ में प्रेस करना है, जितनी बार प्रेस करोगे, उतनी बार, आपका जो selection है, cursor है, वो previous step में, मतलब के अगले cell में चला जाएगा, फ उसके आगे चला जाएगा, तो किस तरह से दोस्तों करना है, shift और टेब दोनों साथ में प्रेस करना है, previous cell में जाने के लिए, next गोस्तों, last में आपको नई रो एड़ करना है, यहां पे दोस्तों, हमने चार नंबर तक एंट्री किये, हमें एक और एंट्री करनी है, तो यह यहां पे हमें नई रो चाहिए, last में, तो आपको क्या करना है, आपका करसर, last row के last cell में ले जाना है, और यहां पे जाके आपको क्या करना है, टेब की को प्रेस करना है, तो यहां पे last row अपने आप आप आजाएगी, और यहां पे आप एंट्री कर सकते हो, इस तरह से करना दोस्तों आपको अपना करसर लास्ट रोमें रखना है फिर टेब की को प्रेस करना है अपने आप नई रो एड़ हो जाएगी यहां पर दूस्त अपको दूस्तों नई रो एडे करने जिष रौ में आपका करसर है उस ऊपर के वाज़ुए कनईर एड करनी तो इसकी shortcut की है, Alter-A, I, A, यहाँ पर करोगे पर आपको पहले press करना है, Alter-A, oder तो फिर इसको छोड़ देना है, फिर I को press करना है, फिर E press करना है, तो हम यहाँ पर दो नमबर का record है, उसके उपर तो हम नई एड़ करना चाहते हैं, तो हम हमारा करसर यहां पर रखेंगे, की बोड में से की ब्रेस करूँगा, अल्टर, अब दोस्तो हमें चार नंबर का जो हमारा रेकॉर्ड है उसके उपर हमें नई रो चाहिए तो हम कीबोर्ड में से कीड्रेस करना के अल्टर ए, आई, ए तो यहां पे नई रो एड हो गई तो इस तरह से दोस्तों आप जहां पर भी आपका Cursor उसके उपर आपके बाग्यू आपने रोख करना चाहते हैं तो इसके लिए shortcut क्घृटिक अल्टर 9231 चीह को जहांपर भी आपका cursor है उसके नीचे मतलब के । उसके नीचे आपको नई रो एड करनी है तो उसकी shortcut कि Alter A, I, Below का B, तो यहां पर हमारा cursor रखेंगे, हमें दूसरा नमर का जो रेकॉर्ड है उसके नीचे हमें नई रो चाहिए तो हम कीबोर में से की प्रेस करेंगे अल्टर ए छोड़ देंगे आई प्रेस करेंगे उसको छोड़ देंगे बी तो यहां पे नई रो एड हो गए अब दोस्तों हमारा तीसरे नंबर का रेकॉर्ड है उसके नीचे हमें रो और हमारा करशर यहां पे रख लेते हैं, अल्टर A, I, B, तो यहां पे नई रोम एड हो गई, फिर दोस्तों, नेक्स टॉटकट की है, आपको नई column एड करनी है, राइट साइड में, दोस्तों, हमारा करशर यहां पे रख लेते हैं, सब्जेक्ट फाइप और हमें राइट सा साइड में नई कॉलम एड हो जाएगी किस तरह से करना है दोस्तों अल्टर ए प्रेस करना है फिर छोड़ देना है फिर आई प्रेस करना है फिर छोड़ देना फिर आर प्रेस करना है तो यहां पे नई कॉलम एड हो गई किस तरह से करना है दोस्तों हम यहां पे नेम और सब् फिर दोस्तों आपको left side 9 column add करनी है, यहाँ पर जो name की column है उसके left side 9 column add करनी है, तो हम हमारा cursor यहाँ पर रखेंगे, यहाँ पर shortcut की है, alter A, I, L, तो यहाँ पर left side 9 column add होगे, किस तरह से करना है दोस्तों? हम यहाँ पर undo कर लेते हैं, किस तरह से करना है? alter A, फिर छोड़ देना ह आई प्रेस करना है, फिर छोड़ देना है, और फिर L प्रेस करना है, यहाँ पर left side 9 column add होगे, फिर दोस्तों next shortcut की है, आपको कहीं पर भी नई row add करनी है, यहाँ पर दोस्तों हमें जो दो नमबर का record है, उसके बाद में हमें नई row add करनी है, तो आपको क्या करना है, आपको अपना cursor, यह जो दो नमबर की row है, उसके बाहर पर जाके click करना है, मतलब आपको अपना cursor यहाँ पर बाहर लेके आना है, तो दोस्तों अब देखिए, यहाँ पर हमारा cursor blink हो गया, जब cursor बाहर ब्लिंक होगा, आप enter की press करोगे, नई row अपने आप add हो जाएगी, किस तरह से क दोस्तों रो डिलिट करने के लिए, अब दोस्तों यहाँ पर इस रो को हमें डिलिट करना है, तो आपको क्या करना है, करसर आपको इस रो के किसी भी सेल में रखना है, तो हम यहाँ पर हमारा cursor रख लेता है, सेल डिलिट करने के लिए, यहाँ पर shortcut के अल्टर ए साथ में प करसर यहां पर रख देते हैं, अल्टर A, D, R, तो इस तरह से दोस्तों हम रो डिलिट कर सकते हैं, नेक्स्ट, शॉटकट के दोस्तों, कॉलम डिलिट करने के लिए, जिस कॉलम को आपको डिलिट करना है, उस कॉलम के किसी भी सेल में आप अपना करसर रख लेजिए, हम यहां पर हम हमारा करसर रख लेते हैं, उसकी शॉटकट के अल्टर A, D, और C, किस तरह से करना है दोस्तों, अब हम यह कॉलम डिलिट करने वाल है, अल्टर A प्रेस करना है, छोड़ देना है, दी प्रेस करना है, छोड़ देना है, फिर C, तो यहां पर यह कॉलम भी डिलिट हो ग कीबोड में से की हम प्रेस करेंगे शिफ्ट और फिर दोस्तों आपको राइट साभी सेल सिलेक करने है तो राइट साइड की जो एरो की है वो आप प्रेस एक बार प्रेस करोंगे सेल सिलेक होगा फिर से प्रेस करोंगे तो उसके बाजू का सेल सिलेक होगा फिर से प्रेस करो तो वो इलैक्षिए किस तरह से करना है दोस्तो हाँ छहां से सिलेक्शन शुरू करना है वहां पर अपनेगेर रखी है शीफ्ट की प्रेस करें रहें हमें उपर का सेल ये सिलेक्शन करना है तो अपसाइड की एक बार प्रेस कीजिए तो ये दो सेल सिलेक्ट हो जाएगा तो ये है दोस्तो सेल सिलेक्शन करने के लिए शिफ्ट की प्लस जिस डायेक्शन में आपको सिलेक्शन करना है वो डायेक्शन की एरो फिर दोस्तों नेक पर रखना है फिर दोस्तों आपको कीबोर्ड में से की प्रेस करना है अल्टर शिफ्ट और एंड दोस्तों ये तीनों की को आपको एक साथ प्रेस करना है किस तरह से करना है दोस्तों अब हमें ये जो तीन नंबर का रेकॉर्ड हो सिलेक करना है तो आपको अपना करसर तीन न कॉलम सिलेक करनीए तो आपको क्या करनाए जिस क citrus करना है उस कॉलम का जो फर्स्ट सेल हो वहां पर आपको करसर रखना है मानए दोस्तों हम यहांपे नेम कीकॉलम में वह सिलेक करनी है तो हम अँमारा पर सर यहां पर रख देंगे, फिर दोस्तों आपको कीबोड में से, यह तीन की है, उसको आपको एक साथ प्रेस करना है, अल्टर शिफ्ट पेज डाउन, यहां पर पूरी कॉलम से लेख हो गई, इस तरह से करना है दोस्तों, यह जो तीन की है, उसको एक साथ प्रेस करना है, अल्टर शिफ्ट पेज डाउं ठीके दोस्तों नेक्स्ट चॉटकट किए दोस्तों आपको अपना रेकोर्ड है वो शिफ्ट करना है मतलब मुव करना है दोस्तों कई बार गलती से हम रेकोर्ड उपर नीचे लिख लेते हैं यहां पर हमने गलती से जो एक नंबर का यहां पर पेस्ट कीजिए या फिर डिलिट करके फिर से लिख लीजिए तो एसा ना करना पड़े इस लिए इसकी शॉटकट की है दोस्तों जिस रो को आपको उपर की साइड मुव करना है शिफ्ट करना है उस रो में आपको अपना करसर रखना है दोस्तों हम हमारा करसर य एक बार प्रेस करेंगे तो एक बार उपर की तरफ जाएगी फिर से हम अल्टर शिफ्ट अपसाइड तो यहां पर दूसरी बार अपसाइड जाएगी और हमारा जो रेकॉर्ड है वो फर्स नंबर पर आ गए इस तरह से करना दोस्तों हम यहां पर अंडू कर लेते हैं आपको जिस रो को ऊपर की साइड मूँ करना है मतलब कि ऊपर की साइड ले जाना है उस रो में आपको अपना करसर रखना है हम अमारा करसर यहां पर रख लेते हैं फिर दोस्तों हम कीबोड में से यह जो तीन की है वो एक साथ प्रेस करेंगे अल्टर शिफ्ट और अपसाइड ए से स्फॉर्टकट की रेकोड को अब से दुस्तों नेक्aut står को लिए अपना रेकोर्ड नीचे की तरफ ले जाने के लिए मतलब के डाउन्साइड आको ले आपको अपको मूह कर ना है तो जिस रेकोड को नीचे तरफ हो करना है वहां पर अपना करसर रखना है दोस्तो ये चार नमबर का रेकॉड है वो लास्ट में आना चाहिए गलती से हमने दो नमबर पे लिख लिए है तो हम हमारा करसर यहां पे रख लेते हैं और फिर हम दोस्तो कीबॉड में से कीप्रेस करेंगे अल्टर, शिफ्ट और डाउन सेल एरो एक बार प्रेस करेंगे त यह है शॉटकट की दोस्तो रेकॉड को नीचे की तरफ मतलब के डाउन साइड मोग करने लिए फिर दोस्तो नेक्स्ट शॉटकट की है टेबल को स्प्लिट करने के लिए दोस्तो आपको अपना टेबल दो टूकडो में डिवाइड करना है दो अलग-अलग टेबल में करना आपको जहां से table split करना है वहां पर आपको cursor रखना है दोस्तों हम यह जो रहे वहां से split करना है तो हम हमारी cursor से रखेंगे और keyboard में से हम की press करेंगे Ctrl-Shift-Enter तो यहां से दोस्तों दीगे हमारे Jesus टेबल है दो अलग अलग table में divide हो गया मादलब के split हो गया फिर से हम दोस्तों undo कर लेते हैं किस तरह से करना है? जहां से आपको अपना table split करना है वहाँ पर आपको अपना cursor रहना है अब दोस्तों नश्रे नमबर का record है वहाँ से www.table Spread करना चाहते हैं तो हम cursor यहाँ पर रख लेते हैं और keyboard में से key प्रेस करेंगे Ctrl-Shift-Enter तो इस तरह से दोस्तों यह shortcut की है split table की दोस्तों next shortcut की है दो table को joint करने के लिए दोस्तों यहाँ पर दो अलग-अलग table है अब हमें उसको joint करना है तो आपको क्या करना है आपको अपना cursor यह दोनों table के बीच में रखना है तो यहाँ पर हमारा cursor blink हो रहा है फिर दोस्तों आपको keyboard में से key प्रेस करना है delete एक बार प्रेस करना है तो यह दोनों अलग-अलग table joint हो जाएगे किस तरह से करना है दोस्तों जिस दो table को आपको joint करना है मतलब कि merge करना है उस दो table के बीच में हमारा cursor ले जाना है और आपको एक बार delete की प्रेस करनी है यहाँ पर मैं delete की प्रेस कर लेता हूँ तो यह हमारा table joint हो गया मतलब कि merge हो गया next shortcut की है दोस्तों cell को merge करने के लिए दोस्तों यहाँ पर हमें ये दो cell है उसको merge करना है तो आपको जिस cell को merge करना है वो cell आप पर ले select कर लीजिए फिर दोस्तों यहाँ पर उसकी shortcut की है यहाँ पर दोस्तों आपको पहले alter A एक साथ प्रेस करना है फिर उसको छोड़ देना फिर M प्रेस करना है, तो दोस्तों यहाँ पर मैं Alter A और फिर M, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों यह दोनों cell merge हो गए, किस तरह से करना है दोस्तों यहाँ पर दोस्तों इस तिन cell को हमें merge करना है तो उसको हम select कर लेता है, फिर keyboard में से की प्रेस करेंगे Alter A, छोड़ देंगे, फिर प्रेस करेंगे M तो यहाँ पर दोस्तों देखिए, यह तीन cell merge हो गए यहाँ पर हम बाकी का content related कर सकता है तो इस तरह से दोस्तों यह shortcut किये cell merge करने के लिए दोस्तों next shortcut किये cell को split करने के लिए अब दोस्तों हमें इस cell को दो अलग-अलग cell में, दो अलग-अलग column में split करना है तो वहाँ पर आप अपना करसर रख लिजिए, इसके shortcut की है, Alter A प्रेस कीजिए, छोड़ दीजिए, फिर P प्रेस कीजिए तो यहाँ पर आपको dialogue box पूछेगा, कि आपको अपना cell कितने column में divide करना है तो हम यहाँ पर column 2 रख रखते हैं, और row 1, फिर यहाँ पर ok पर click करोगे तो यह जो cell है, वो दो अलग-अलग cell में divide हो जाएगा किस तरह से करना है दोस्तों, हमें इस cell को तीन अलग-अलग column में divide करना है तो हम हमारा cursor यहाँ पर रख लेते हैं, यहाँ पर हम keyboard में से key press करेंगे alter A, फिर इसको छोड़ देंगे, फिर key press करेंगे P, तो यहाँ पर फिर से dialogue box आ गया है यहाँ पर हम तीन column रख लेते हैं, और okay, तो यहाँ पर हमारा यह जो cell है वो तीन column में divide हो गया तो दोस्तों यह थी table की shortcut की, तो दोस्तों हमने यहाँ पर अलग-अलग 21 shortcut की के बारे में जान करी लिए दोस्तों यह सभी shortcut की है, उसकी आप practice कर लीजिए, और यह जो file है वो download करने की link भी हमने इस video के description में दे दी है ताकि आपको समझने में आसानी रहे, दोस्तों next video में हम insert tab के अंदर यहाँ पर जो next group है illustration group वो सीखने वाला है, तो हमारे साथ जुड़े रहिए और दोस्तों इस video के topic में अगर आपको कोई confusion है, तो हमें नीचे comment box में बताईए, जिसका solution आपको जरू से देंगे, दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, thank you